हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग करेंगे कि रिवर क्रॉसिंग के जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें कुछ भी पूछो तो तो उसका जवाब हम लोग कैसे देंगे। तो देखिए ऐसा है कि रिवर क्रॉसिंग के क्वेश्चन मोशन ए प्लेन में, मोशन इन टू डायमेंशन में relative velocity के अंडर आते हैं। क्वेश्चन कुछ कुछ इस टाइप से रहते हैं कि आपको एक रिवर के चैनल की विड्थ दी होती है और आपसे पूछा जाता है कि एक बोटमैन, एक स्विमर, कोई person he wants to swim across the channel, वो उस चैनल के रिवर के जो चैनल की विड्थ है उसको कवर करना चाहता है। तो अब उसको अगर रिवर के चैनल की विड्थ दी होती है तो पूछा जाता है कि कितना टाइम लगेगा स्विम अक्रॉस चैनल में, लेफ्ट बैंक से राइट बैंक तक जाने में कितना टाइम लगेगा। और दूसरा, जब वो दूसरे एंड पे पहुंचेगा, अपोजिट बैंक पे पहुंचेगा, तो वो रिवर के चैनल के अलोंग, रिवर के फ्लो के अलोंग कितना चल जाएगा, जिसको हम लोग ड्रिफ्ट बोलते हैं। तो बेसिकली ये क्वेश्चन दो क्वेश्चन होते हैं, इसमें दो सब क्वेश्चन से मिलकर बना होता है। एक तो time taken to cross the river और दूसरा ड्रिफ्ट, ड्रिफ्ट बताना होता है कि कितना ड्रिफ्ट हो जाएगा वाइल क्रॉसिंग द रिवर। तो ये time taken to cross the river और ड्रिफ्ट जो हम लोगों को दो चीजें बतानी होती हैं, तो उसके पीछे का बेसिक समझ लेते हैं। तो देखिए बेसिक बड़ा आसान सा है। जैसे मान लीजिए आप रिवर को समझ लीजिए विंड है, बोट, शिप या मैन, स्विमर, ये जो भी जो रिवर को क्रॉस करने की कोशिश समझ रहा है आप उसको समझ लीजिए कि प्लेन है। अब अगर विंड ना चल रही हो तो एक प्लेन जिस डायरेक्शन में जा रहा है वो होगी प्लेन की velocity with respect to wind. मतलब विंड अगर ना चले, विंड को रेस्ट में मान ले, ऑब्जर्वर मान ले, तो प्लेन जिधर जाता। अब विंड चलने लगे और विंड चलने लगे कुछ प्लेन के चलने के 90 डिग्री, 30 डिग्री, 60 डिग्री, 120 डिग्री, ऐसे कुछ भी किसी एंगल पे। तो जब <clears throat> विंड भी चलने लगे, और प्लेन तो ग्राउंड के फ्रेम में चल ही रहा था, तो अब जब ग्राउंड से देखा जाएगा तो नेट इफेक्ट दिखाई देगा। ग्राउंड से नेट इफेक्ट दिखाई देने का मतलब ये है कि जो प्लेन जिस डायरेक्शन में पहले जा रहा था, अब विंड का भी इफेक्ट उसमें आएगा। तो अब जो velocity of plane with respect to ground होगी वो डिफरेंट होगी जो विंड के स्टेशनरी होने पे थी प्लेन की वेलोसिटी, वो थी velocity of plane with respect to wind. Wind को स्टेशनरी मान के जो वेलोसिटी थी वो थी velocity of plane with respect to wind, but wind ground के रिस्पेक्ट में चल रही है, इसलिए आपको प्लेन भी ग्राउंड के रिस्पेक्ट में आपको डिफरेंट डायरेक्शन में जाता हुआ दिखाई देगा। तो कुछ कुछ ऐसा ही है। अब विंड समझ लीजिए रिवर की करंट हो गई, रिवर का फ्लो हो गया, प्लेन की जगह आप स्विमर या बोट को रख लीजिए। तो देखिए है क्या, जब रिवर स्टिल होती है, स्टिल वाटर भी उसको बोलते हैं, तो स्विमर मान लीजिए ये आपका जो है क्वेश्चन में आपका रिवर का चैनल दे रखा है, रिवर का चैनल आपको ये रहा हमारा रिवर का चैनल, ये है रिवर का चैनल। ये मैंने बैंक दिखाए हैं, ये लेफ्ट बैंक है मान लीजिए और ये राइट बैंक है, इसी को क्रॉस करना है। ए पे जो तो आपका जो पार्टिकल जिसको हम लोग बोल रहे हैं बोट में स्विमर जो भी है जो क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है वो ए से स्टार्ट कर रहा है। रिवर के चैनल की विड्थ डी दे रखी है। अब जब ये चैनल को क्रॉस करने की कोशिश करता है तो अगर रिवर ना हो, रिवर का फ्लो ना हो रहा होता, वे, उसमें रिवर के फ्लो की कोई वेलोसिटी ना दी होती, तो जो स्विमर या बोट है वो वी वेलोसिटी से चलती। ये वी वेलोसिटी क्या है तो मैंने नीचे लिखा है, this is the velocity of swimmer with respect to river. और मैं बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ क्योंकि ये डाउट लोगों के दिमाग में आता है, इसलिए मैंने बोला कोई भी डाउट है तो पूछो। तो ये वी वेलोसिटी क्या है? ये velocity of swimmer with respect to river. अब आप बोलोगे रिवर जब चल ही नहीं रही तो विद रिस्पेक्ट टू रिवर क्यों? भाई विद रिस्पेक्ट का फंडा समझ लीजिए। विद रिस्पेक्ट का मतलब जिसके फ्रेम में देखा जाता है वो अपने आप को रेस्ट में देखे, तो रिवर चले चाहे ना चले, जब आप रिवर के फ्रेम में देखोगे तो रिवर बीइंग एन ऑब्जर्वर अपने आप को रेस्ट में ही फील करेगा। तो अब जो स्विमर की वेलोसिटी है वो, अब रिवर अपने आप को रेस्ट में फील करे, मतलब रिवर का फ्लो ना हो रहा हो तो जो स्विमर की वेलोसिटी, तो रिवर का अगर फ्लो ना हो तो वो वेलोसिटी we है। अब रिवर जब फ्लो करेगी तो रिवर तो अपने चैनल के अक्रॉस ही करेगी, ये चैनल के अक्रॉस क्या बोलूं, चैनल के अलोंग करेगी, चैनल के अक्रॉस तो डी हो गया, चैनल के अलोंग करेगी, लेफ्ट बैंक राइट बैंक और रिवर ऐसे फ्लो की जा रही है, जो आपको कर्सर जैसा दिखा रहा हूँ। तो रिवर ऐसे फ्लो की जा रही है, रिवर की वेलोसिटी you है, तो ये मैंने यू लिख दिया, ये वेलोसिटी ऑफ रिवर है with respect to ground, ground से देखने। अब जब रिवर ऐसे यू से चल रही है और ये स्विमर ऐसे बोट ऐसे वी से जा रहा है, तो जब ग्राउंड से कोई बंदा देखेगा तो यू का भी तो इफेक्ट दिखाई देगा। तो ग्राउंड से कोई बंदा देखेगा तो रिजल्टेंट दिखाई देगा। तो वी में आप यू वेक्टर जोड़ दो, ये देखिए मैंने वेक्टर जोड़ा भी है, जब मैं क्लास में पढ़ाया था तो मैंने वेक्टर जोड़ा भी था, और नेट वेक्टर ये इधर आया, तो ये जो नेट वेक्टर होगा ये होगी resultant velocity of the swimmer और बोट। तो रिजल्टेंट वेलोसिटी ऑफ स्विमर ये जो विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड दिखाई देगी, ये विद रिस्पेक्ट टू रिवर और रिवर की वेलोसिटी का वेक्टर सम होगी। पहली चीज तो आप ये समझिए। तो इसकी वजह से क्या होगा कि ए से अगर मान लीजिए रिवर का फ्लो ना हो रहा होता तो कहीं ये स्विमर या बोट यहां कहीं पहुंचता, समझे। और अब अगर रिवर भी चलेगी तो ये पहुंचेगा कहीं यहां कहीं, रिजल्टेंट वेलोसिटी के अलॉन्ग यहां कहीं पहुंचेगा। तो ए के जस्ट जो अपोजिट पॉइंट है ए डैश है, तो ए डैश से जितनी डिस्टेंस से फ्लो के अलोंग चल जाता है उसको बोलते हैं ड्रिफ्ट। पूछो तो ड्रिफ्ट क्या होता है? तो ड्रिफ्ट होता है रिवर के फ्लो के अलोंग कितना चला। ड्रिफ्ट क्या होता है? रिवर के फ्लो के अलोंग कितना चला। और, और टाइम टेकन टू क्रॉस कैसे निकाल लेंगे? तो देखिए ऐसा है कि ये मोशन टू डायमेंशनल हो रहा है। अगर हम ए को मान लें ओरिजिन, हम लोग रिवर के फ्लो के अलोंग के एक्सिस को मान लें एक्स, ये रही एक्स अपनी, और रिवर के फ्लो के परपेंडिकुलर वाली एक्सिस को मान लें वाई। कोई भी टू डायमेंशनल मोशन हो उसको दो कंपोनेंट से ब्रेक करके करते हैं। पूछो तो कौन से दो कंपोनेंट? एक एक्स कंपोनेंट, एक वाई कंपोनेंट। फ्लो के अलोंग एक्स कंपोनेंट, फ्लो के नॉर्मल वाई कंपोनेंट।
तो फ्लो के अलोंग जो एक्स कंपोनेंट है उसमें वेलोसिटी, नेट वेलोसिटी u है ना, v का भी तो कंपोनेंट आएगा। पूछो तो क्यों? <laughs> ये मान लेते हैं कि रिवर का जो फ्लो था उससे v थीटा एंगल बनाते हुए, तो v का एक कंपोनेंट आएगा v cos theta, एक आएगा v sin theta. ये देखिए मैंने अगले फिगर में दिखाया है, u भी है, v cos theta भी है और v sin theta भी है। U भी है, v cos theta भी है और v sin theta भी है। अब देखिए x एक्सिस के अलोंग जो नेट वेलोसिटी होगी वो हो जाएगी u plus v cos theta, u plus v cos theta, i cap में लिख सकते हैं। और y एक्सिस के अलोंग जो नेट वेलोसिटी होगी वो v sin theta, u का कोई कंपोनेंट तो आएगा नहीं। X एक्सिस के अलोंग कितनी होगी u plus v cos theta, y axis के अलोंग कितनी होगी v sin theta. तो जो क्रॉस करने में टाइम लगेगा, जो क्रॉस करने में क्या लगेगा, टाइम, वो कैसे निकालेंगे? तो हमेशा याद रखिए रिवर क्रॉसिंग के क्वेश्चन में टाइम हमेशा कैसे निकालते हैं, पूछो पूछो तो y एक्सिस में टाइम, टाइम कैसे निकालते हैं रिवर क्रॉसिंग में, तो हमेशा y एक्सिस से निकालते हैं। क्यों? क्योंकि y एक्सिस में time is equal to distance upon speed लगाना बड़ा आसान है। यूनिफॉर्म मोशन हो रहा है, कोई एक्सेलरेशन नहीं है, डिस्टेंस कितनी d है और y एक्सिस में वेलोसिटी कितनी है, v sin theta है। तो y एक्सिस में जो रिवर क्रॉस करने में टाइम लग रहा है वो कितना है, d upon v sin theta. X axis का वेलोसिटी का y में क्रॉस करने में कोई रोल ही नहीं भाई, x एक्सिस वाली वेलोसिटी तो ये रिवर के फ्लो के अलोंग है, ये क्रॉस करने में कोई हेल्प करेगी भाई, क्रॉस करने में तो क्रॉस वाली वेलोसिटी हेल्प करेगी जो y एक्सिस के अलोंग है। म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन एक दूसरे के इंडिपेंडेंट होती है। तो जो टाइम हमेशा y से निकालना, d upon v sin theta. तो अब अगला क्वेश्चन, तो ये x वाली वेलोसिटी क्या कर रही है, u plus v cos theta कर रही है। ये u plus v cos theta क्या कर रही है, तो ये u plus v cos theta drift दे रही है। कितना हुआ ड्रिफ्ट, तो ड्रिफ्ट एक डिस्टेंस है। यूनिफॉर्म मोशन में कैसे निकालोगे भैया, स्पीड इंटू टाइम से। स्पीड कितनी net, u plus v cos theta, time कितना t, कौन सा टाइम t, जो क्रॉस करने में लगा, जो कहां से निकला, y से। तो पहले हमेशा टाइम निकालना, फिर हमेशा ड्रिफ्ट निकालना। पहले हमेशा क्या निकालना, टाइम, फिर क्या निकालना, ड्रिफ्ट निकालना। तो लगे आ तो एक न्यूमेरिकल भी कर लेते हैं सॉल्व। एक रिवर का चैनल है जिसमें ये आपको 5 किलोमीटर दे रखा है रिवर के चैनल की विड्थ 5 किलोमीटर। रिवर इटसेल्फ फ्लो कर रही है 10 किलोमीटर पर आवर से, और एक स्विमर है वो 20 किलोमीटर पर आवर से 60 degree from the flow angle पे जाने की कोशिश कर रहा है। फ्लो के फ्लो की डायरेक्शन को एक्स मान लेते हैं तो एक्स से एंगल दिया होता है, 20 60 डिग्री बनाते हुए चला जा रहा है। तो 20 के दो कंपोनेंट करो पहले तो 20 कॉस 60 जो कि 10 आएगा, 20 साइन 60 जो कि 10 रूट थ्री आएगा, sine 60 root three by two cos 60 half. अब एक्स में नेट वेलोसिटी देखो, 10 प्लस 10 कितना हो गया 20, वाई में कितना 10 रूट थ्री। अब क्या बताया था हमने, टाइम हमेशा वाई एक्सिस से निकालो, तो टाइम कितना आएगा भैया, distance upon speed, 5 kilometre, speed कितनी 10 root three kilometre per hour, 5 upon ten root three, half root three.
ड्रिफ्ट कितना होगा, स्पीड इंटू टाइम, तो एक्स में स्पीड नेट कितनी हो गई ट्वेंटी और टाइम कितना फाइव अपॉन टेन होती। देखिए कोई फॉर्मूला नहीं लगाया मैंने, फॉर्मूला नहीं लगाना, बेसिक लगाना है। फॉर्मूले से याद करोगे रटोगे तो गलती ही होगी। तो पूछो तो क्या करना है, हमेशा टाइम निकालना है वाई से, ड्रिफ्ट निकालनी है एक्स से। फिर से बोलो, टाइम निकालना है वाई से, ड्रिफ्ट निकालनी है एक्स से। तो देखिए यहाँ पे टाइम भी आ गया, आर में निकलेगा, और ड्रिफ्ट किसमें, किलोमीटर में, क्योंकि यूनिट ही यही थी। तो आई थिंक आपको ये समझ में आया होगा। और इसका हम लोग जो दो केसेस बन सकते हैं, शॉर्टेस्ट टाइम और शॉर्टेस्ट पाथ, वो भी अगले videos में जरूर करेंगे।